मित्रों, मैं दिनों दिन इस MW बिजनस और कमपनी के प्रती लगातार लॉयल होता चला गया, जुटता चला गया, मैं इसके प्रती दिवाना होता चला गया, और उसका सबसे बड़ा कारण था इसका फार्मडर्स फंडमेंटर। मैंने कभी अपनी जिन्दगी में एक साथ Freedom Family हो परिवार्ड ऐसी बाते ने शुए थी, कहीं किसी कमपनी में जहां लोग आपके सुखदुक के साथ साथ आपके परिवार, आपकी आशाओं और आपको क्या पुरसकार मिलता है, सब परचिंता करते हैं, कितनी अच्छी बात है इसने मुझे loyal बना दिया, इसके अलावे जो सबसे ची बात लगी वो इसकी accountability and promises, इन्होंने जो कहा वो किया, मेरे कभी कोई paycheck bounce नहीं हुए, सारी चीजे मुझे उस रूप में मिली जैसे मैंने काम किया, हर चीजे उस रात के सुबह होते ही मिलती थी, जिसके बारे में दिन म में सोच सकता था, और यही चीज कि कोई पूर्वानमान भी नहीं लगा सकता है, आप अपने उपलब्धी को अपने दरवाजे पाते हो, लेकिन यहाँ पर यात्रा भी उतना ही आनंद का था जितना परिनाम था, इसने मुझे बहुत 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 अंदर से अच्छा बना और इस बिजनस के लिए लॉयल बनाया, एंवे की तरफ मेरा लॉयल्टी जो है वो बहुत करण से है, लास्ट 20 यहाँ मैंने बहुत नजदी की से इस कंपनी को देखा है, एंड इच एंड एवरे टाइम में फिल्ट सच अ ब्यूतिफल कंपनी इस लास्टी यहाँ ग्लोब यह एंवे ने बार बार प्रूफ किया है, स्पेशली अभी अगर लास्ट 2-3 साल में हम लोग देखते हैं कि ट्रेक्ट सेलिंग का जो फिल्ड में जो चेंज आया है, जो गाइड लाइन लेकर आना, उसमें भी एंवे का जो लीडिंग पार्ट, एंशली एंवे का जो बीच साल से उपर इस बिंस में हैं और हमने देखा बहुत सी कंपनियां आई, बहुत सी दूसी कंपनियां के नेड़ा में भी जहां भी और वो जे क्लेम करते थे के हम तो एंवे से भी बढ़िया हैं, एंवे जैसे हैं, परन्तु बाद में पता चला लोगों को जो कुछ ल कर देंगे, पर कुछ साल बाल वो कंपनियां दिखती नी कहा हैं, बहुत सी कंपनियां ऐसे आई और अब लोगों को पता चल गया के में बेस्ट क्योंके अम्वे तो शुरू से बेस्त हैं, इन्होंने जो वर्ड क्लस प्रोड़्ट्स में, साटिफाइड और गनिक फॉर्म हैं वे रमवे चर्षा ब़र को में अब्या बोसॉल, को थाउ नीर आप सी अप में बूल धिसन्स में, हैं में अप्रोड्स को में बडोड टूर ख़ू थे बडू तो एम्वे तोंन। क्या νे को हैं, है अज्गि आख प्राइडल फिस तल फिसके मेंएंने त Любन्षिया को the ethics so wherever they start the business they first follow the government guidelines in india also they did the same thing 60 years amway experience can't be compared to anything they have till today they have moved for 60 years means without the ethics they can't move on to this level